हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम आकाश साहू और आप देख रहे हैं Akash Lecture Online. दोस्तों आज हम बात करेंगे त्रिकोणमिति में जो सारणी होती है उसको याद कैसे करें। आपके सामने एक टेबल दिख रही है, देखिए मैं आपसे कहूँगा याद इसमें कुछ भी नहीं करना, आपको समझना है, ठीक है। मैं आपको बताऊंगा कैसे ट्रिक लगाएं कि सारे वैल्यू आपको पता चल जाएं। जीरो, साइन जीरो कितना होता है, साइन तीस कितना होता है, साइन पैंतालीस कितना होता है। देखिए मैं आपको बताऊं, यहाँ पे थीटा लिखे हैं, थीटा मान के चलो कितना है, जीरो अंश है, ठीक है। फिर कितना है, तीस अंश है, पैंतालीस अंश है, साठ अंश है और नब्बे अंश है, ठीक है। अब आपसे कहा गया कि बताइए कॉस पैंतालीस की वैल्यू कितनी, अब आप नहीं बता पा रहे, कोई दिक्कत नहीं, टेंशन मत लो, मैं आपको बताता हूँ कैसे बताएंगे। तो देखो यहाँ पे एक मैंने खंड छोड़ के रखा हुआ है आपके लिए। तो सबसे पहले ऐसा वर्गमूल का एक निशान बनाओ ऐसा, ठीक है। ऐसा आपको एक क्या करना, वर्गमूल का क्या करना है, निशान बनाना है। इसके नीचे आपको यहाँ से जीरो से स्टार्ट करना है, ठीक है। किससे, जीरो से। जीरो के बाद क्या आएगा, one two three four, okay. अब इन सभी में आपको चार से भाग देना है। किससे भाग देना है, चार से, ठीक है, इतना कंफर्म, ओके। अब देखो इसको हम सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर जीरो आएगा और रूट जीरो मतलब जीरो, तो इसका साइन जीरो कितना हो गया, जीरो। अब साइन तीस की वैल्यू क्या होगी मैं आपको बताता हूं। यहाँ देखिए वन का रूट है जो, वन का रूट कितना होता है, वन होता है, ठीक है। और फोर का रूट कितना होता है, टू होता है, कितना होता है, टू। तो यहाँ आंसर आ जाएगा आपका one by two, confirm. Next है रूट टू, रूट टू का रूट टू ही रहेगा, ओके। क्या रहेगा, रूट टू का रूट टू। नीचे कितना दिया है, फोर, ओके। तो इसमें क्या करेंगे हम, दो एकम दो दूनी। अब क्या बचा, रूट वन, ऊपर क्या बचा, रूट वन। तो रूट वन का क्या आ जाएगा, वन, और रूट टू का क्या रहेगा, रूट टू। तो हमने आपसे पूछा साइन पैंतालीस की वैल्यू बताइए, तो आप क्या कहोगे, वन बाय रूट टू, ठीक है। नेक्स्ट रूट थ्री का रूट थ्री और रूट फोर का कितना आ जाएगा, टू। तो साइन साठ की वैल्यू क्या हो गई, रूट थ्री बाय टू, ऐसा पढ़ेंगे, ओके। नेक्स्ट है नब्बे, तो चार एकम चार, तो अंडर रूट ऑफ वन कितना आ जाएगा, वन। क्या आपको इतना कंसेप्ट क्लियर है? ठीक है। अब देखो कॉस की वैल्यू हम कैसे निकालेंगे, इसको पलट के लिख दो, वन यहाँ पे लिख दो, रूट थ्री बाय टू यहाँ पे लिख दो, वन बाय रूट टू यहाँ पे लिख दो, इसको यहाँ पे, और जीरो को यहाँ पे लिख दो, ठीक है। आपने साइन की वैल्यू निकाल ली, कॉस की वैल्यू निकाल ली, अब आपको निकालनी टेन की। तो आप जानते होंगे टेन थीटा बराबर टेन थीटा बराबर sine theta upon cos theta, मतलब साइन बटा कॉस। तो इसमें भाग दे दो सिंपली, तो वन का आप जीरो में भाग दोगे तो क्या आ जाएगा zero, one by two upon root three by two. आप जानते हैं बटे के नीचे बटे नहीं लिखे जाते, तो इसका क्या करेंगे उल्टा करके गुणा कर देंगे, तो क्या आ जाएगा two by root three, two से टू कट जाएगा तो क्या आ जाएगा इसका answer one by root three, क्या आ जाएगा वन बाय रूट थ्री, और ये तो ये कट ही जाएंगे दोनों, तो क्या आ जाएगा answer one, one by root two upon one by root two, one आ जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे देख लो तो इसका आंसर आ जाएगा रूट थ्री, ठीक है, टू से टू कट जाएंगे, कंफर्म। नेक्स्ट है जीरो का आप कितना भी दुनिया पढ़ लो, जीरो धाम जीरो बीसम जीरो पच्चीसम, हमेशा जीरो रहना है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा अनंत। वन कभी होगा क्या? वन कभी होगा? नहीं होगा, जीरो कभी भी वन नहीं होगा, ओके ठीक है। नेक्स्ट है कॉसेक थीटा। अब आपने साइन थीटा निकाल लिया, कॉस निकाल लिया, टेन निकाल लिया। अब देखिए कॉसेक थीटा, सेक थीटा और कॉट थीटा आपको निकालना है। कैसे निकालेंगे? तो चूंकि हम जानते हैं साइन थीटा और कॉसेक थीटा अपोजिट होते हैं, क्या होते हैं? अपोजिट। तो इसका उल्टा करके लिख दो, साइन का कितना है वैल्यू जीरो, तो इसकी क्या है अनंत, जीरो का क्या होगा अनंत, one by zero, zero by one लिखा है, वन बाय जीरो करो। इसका देखो वन बाय टू लिखा है तो क्या आ जाएगा two by one, one by root two लिखा है तो root two by one, two by root three. Answer हर को चेंज कर दे, सीधी सी बात, ठीक है। यहाँ पे वन है तो वन का क्या आ जाएगा वन, या वन बाय वन तो क्या आ जाएगा वन बाय वन, ठीक है। अब सेक थीटा, तो कॉस थीटा और सेक थीटा दोनों अपोजिट होते हैं, तो यहाँ पे देख लो क्या लिखा वन, वन बाय वन तो वन बाय वन ज्यों कहते हो, टू बाय रूट थ्री क्या आ जाएगा टू बाय रूट थ्री, इसका क्या आ जाएगा रूट टू, इसका क्या आ जाएगा टू, और जीरो का क्या हो जाएगा अनंत, हमने अभी आपको बताया, ठीक है। नेक्स्ट है टेन थीटा, टेन थीटा भैया कॉट थीटा अपोजिट, ठीक है। तो इसमें देखो जीरो को कहा है अनंत, वन बाय रूट थ्री को रूट थ्री, इसका वन ही आ जाएगा, इसका वन बाय रूट थ्री, और अनंत का क्या आ जाएगा जीरो, क्या आ जाएगा अनंत का जीरो, वन बाय अनंत जीरो, ठीक है। चलो तो इतना आपने देख लिया, ठीक है, अनंत का क्या आ जाएगा? जीरो। तो ये थी सारणी। बताओ क्या कुछ इसमें कठिन लगा? अगर तुम्हें कहीं भी दिक्कत आ रही है ना तो आप हमें कमेंट करके बता दो, ठीक है, हम आपको ज़रूर रिप्लाई कर रहे हैं और आपकी जो भी डाउट है वो सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दे, शेयर कर दे और चैनल पर सब्सक्राइब जरूर कर दे। डिस्क्रिप्शन में हमने दी आपको टेलीग्राम की लिंक, ज्वाइन हो जा, वहाँ पे हम बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें डालते रहते हैं। हर कछु की आपको पीडीएफ मिल जाए है, चाहे परीक्षा अध्ययन हो, परीक्षा बोध हो, केशव सैंपल पेपर हो, तमाम प्रकार की आपको पीडीएफ वहाँ देखने को मिल जाएगी। तो देर किस बात की, जल्दी से ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।